भोजपुरी फिल्मों में तो इष्ट देव छोड़िए, अब रिक्शा, धोती, लोटा, लिट्टी, नदी, झरने, गमछे तक नहीं दिखाए जाते, फिर काहे का Bhojpuri Industry, इसे भी Hindi इंडस्ट्री ही क्यों ना बोला जाए। जिस Bhojpuri Industry में बनी फिल्मों के नाम होते थे गंगा मैया तोहरे पियरी चढ़ैबो, उस फिल्म इंडस्ट्री में बनी फिल्मों के अब नाम होते हैं हम हैं राही प्यार के, वांटेड, वास्तव, बोल राधा बोल, राउडी इंस्पेक्टर, डोली सजा के रखना, चोरी चोरी चुपके चुपके, प्यार किया तो निभाना, आशिकी, धड़कन, गदर, त्रिदेव, जिद्दी, बॉर्डर, बाजीगर, होगी प्यार की जीत, खिलाड़ी, हीरो नंबर वन। अब आपकी फिल्मों से ना बिहार के लोगों को रोजगार मिल रहा है, ना उनकी संस्कृति को बढ़ावा मिल रहा है, बल्कि बदनाम अलग हो रहा है। तो फिर केवल बिहार के नाम पर पैसा कमाने का हक भी इन्हें क्यों होना चाहिए? आपने साउथ की अनेकों Hindi डब्ड फिल्में देखी होंगी। मैं जब भी Hindi डब्ड मूवीज देखता हूं और अगर उस फिल्म में कोई ऐसा दृश्य आ जाए जहां कोई नॉर्थ इंडियन कैरेक्टर दिखाया जा रहा है, तो उस दृश्य में लिपसिंग को बड़े ध्यान से देखता हूं। वो इसलिए कि इस तरह के दृश्य में नॉर्थ इंडियन कैरेक्टर Hindi बोलता है और उसके जवाब में जो साउथ इंडियन हीरो या सपोर्टिंग कलाकार है वो भी Hindi भाषा ही बोलता है, जो मुझे सुनना बहुत पसंद है।
क्या करूँ चेतु? दूध में चावल मिले तो खीर कहते हैं और तुम जैसा प्रेमी मिले तो तकदीर के।
साउथ इंडियन मूवीज, वो चाहे कन्नड़ा हो, तमिल हो, तेलुगु हो या मलयालम, यहाँ के फिल्म मेकर्स अपनी भाषा को लेकर बहुत सजग रहते हैं। बहुत ही रेयर केस होता है तभी वो दूसरी किसी भाषा का प्रयोग अपनी फिल्म में करते हैं। कई बार तो ये भी देखा है कि इनका हीरो कश्मीर में जाकर भी तमिल तेलुगु ही बोलता है, बल्कि कश्मीर के लोकल लोग जो दिखाए जाते हैं वो तक भी कभी-कभार तमिल लैंग्वेज ही बोलते हैं। ऑफ कोर्स ये चीज फिल्म से रियलिटी को निकाल देती है, लेकिन फिर इसे कहते हैं अपनी भाषा के प्रति सम्मान। तेलुगु फिल्म है तो तेलुगु डायलॉग्स ही चाहिए, तेलुगु टाइटल ही चाहिए। इवन सेट पर भी चाहे कोई कितना भी अंग्रेजी बोलने वाला हो, वो तेलुगु में ही शॉर्ट्स समझाएगा। इवन स्क्रिप्ट्स भी उनकी अपनी लैंग्वेज में लिखी होती है और ये चीज सभी साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के साथ होता है। बाकी जगह की फिल्म इंडस्ट्री की बात करें तो Marathi film industry, Punjabi film industry, Bengali film industry, सभी जगह लगभग यही कानून चलता है, एक्सेप्ट Bhojpuri फिल्म इंडस्ट्री। यहाँ के बड़े-बड़े एक्टर्स भले ऑन कैमरा कहते हो कि हम भोजपुरी के उत्थान के लिए फिल्में बनाते हैं, भोजपुरी को दुनिया भर में प्रचार करने के लिए फिल्में करते हैं। इस इंडस्ट्री का नाम भी Bhojpuri Industry है, लेकिन भैया भोजपुरी फिल्म में अब भोजपुरी रही कहाँ? रवि किशन ने भोजपुरी फिल्म करना ऑलमोस्ट छोड़ दिया। बाकी के एक्टर्स के ना तो फिल्म के टाइटल भोजपुरी में है ना डायलॉग्स, तो फिर इसे Bhojpuri Industry कहते क्यों हैं भाई? अभी हाल ही में खेसारी लाल यादव की एक फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ है जिसका नाम है Raja Ram, और अभी कुछ समय पहले Pawan Singh की एक फिल्म का ट्रेलर देखा था जिसका नाम था harhargange।
राजा राम के ट्रेलर को देखें तो लगभग ढाई मिनट के ट्रेलर में छह वर्ड की दो लाइन ही ऐसी है जो भोजपुरी में बोली गई है, जिसमें से एक लाइन खेसारी लाल यादव ने बोली है और दूसरी लाइन एक कैरेक्टर आर्टिस्ट ने जो एक्चुअली यूपी के मुजफ्फरनगर के हैं। फिल्म में विलन के तौर पर आर्या बब्बर देखने को मिलते हैं, तो मे बी कि फिल्म में विलन वाला किरदार बिहार का ना हो तो वो Hindi बोलता है तो वो समझ आता है, लेकिन हीरो की बात तो छोड़िए, इवन गांव वाले भी भोजपुरी ना बोल के Hindi में बात करते हैं, तो किस एंगल से आप इसे भोजपुरी फिल्म कहेंगे?
हमारे सर्वेंट हो सर्वेंट।
वहीं Pawan Singh की हर हर गंगे फिल्म का ट्रेलर, जहां अगेन विलन नॉन बिहारी, उसके बाद भी हीरो तो सारे डायलॉग भोजपुरी में बोलता ही है, बल्कि विलन तक ने अपने डायलॉग्स भोजपुरी में ही बोले हैं, जबकि विलन जो है वो साउथ फिल्मों के बड़े एक्टर कहलाते हैं।
हाथ में मुट्ठी भर बारूद का लग गई वो नस्ल उजाड़े के।
गंगा के अपन माई माने नी।
खेसारी लाल यादव की इससे पहले भी कई ऐसी फिल्में आई हैं जिसमें वो भोजपुरी का प्रयोग करते ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल संघर्ष टू का ट्रेलर देखें, इस ट्रेलर में कभी खेसारी लाल विदेशी हेयर कट में नजर आते हैं तो कभी साउथ इंडियन कपड़ों में, फॉरेन की लोकेशन रहती है और Hindi में डायलॉग्स।
तुम्हें पति की जरूरत हो या ना हो, लेकिन अंजलि को पिता की जरूरत है।
सारे देश प्रदेश की वेशभूषा, बातचीत, बोली सब कुछ है यहाँ पर। अगर कुछ नहीं है तो वो है भोजपुरी भाषा, भोजपुरी कल्चर। Pawan Singh और खेसारी लाल के ट्रेलर का कंपैरिजन भले किया हो, लेकिन सच तो यह है कि भोजपुरी का कोई भी एक्टर अब भोजपुरी से जुड़ा हुआ है ही नहीं। जिस Bhojpuri Industry में बनी फिल्मों के नाम होते थे गंगा मैया तोहरे पियरी चढ़ैबो, उस फिल्म इंडस्ट्री में बनी फिल्मों के अब नाम होते हैं हम हैं राही प्यार के, वांटेड, वास्तव, बोल राधा बोल, राउडी इंस्पेक्टर, डोली सजा के रखना, चोरी चोरी चुपके चुपके, प्यार किया तो निभाना, आशिकी, धड़कन, गदर, त्रिदेव, जिद्दी, बॉर्डर, बाजीगर, होगी प्यार की जीत, खिलाड़ी, हीरो नंबर वन। जी हाँ, आपको झटका लगा होगा, लेकिन नाइन्टीज की Bollywood फिल्मों के टाइटल अब भोजपुरी फिल्मों के टाइटल बन चुके हैं। मैक्सिमम केसेस में फिल्म की कहानी भी असल टाइटल यानी Bollywood वाली कहानी की ही होती है। तो बताइए फिर कैसे उत्थान होगा भोजपुरी भाषा का? साउथ की मूवीज में कितने भी एडवांस्ड हीरो हो, एक न एक दृश्य में वो अपने राज्य की पोशाक जरूर पहनता है और बड़े स्टाइलिश तरीके से उसे लुंगी पहने दिखाया जाता है। भोजपुरी में आखिरी बार कब धोती पहने कोई कैरेक्टर दिखा, ये कह पाना मुश्किल है। भोजपुरी भाषी यानी यूपी बिहार वाले अपनी नदियां, पोखर, खेतों के लिए जाने जाते हैं। आपको याद भी नहीं होगा आखिरी बार फिल्मों में नदी पोखर कब दिखाए गए थे। हाँ, उनकी जगह वाटर फाउंटेन ने जरूर ले लिए। दूसरे फिल्म इंडस्ट्री की नकल यहाँ केवल स्टाइलिश दिखाने के लिए की जाती है, लेकिन क्या उनकी तरह कभी अपने कल्चर को फिल्म के माध्यम से दिखाया है? कांतारा जैसी फिल्में कर्नाटका के इष्ट देवों की अहमियत को दिखाती है। भोजपुरी फिल्मों में तो इष्ट देव छोड़िए, अब रिक्शा, धोती, लोटा, लिट्टी, नदी, झरने, गमछे तक नहीं दिखाए जाते। फिर काहे का Bhojpuri Industry, इसे भी Hindi इंडस्ट्री ही क्यों ना बोला जाए। इवन इन फिल्मों की शूटिंग तक बिहार में नहीं होती है। भले फिल्म की पृष्ठभूमि आरा हो, लेकिन शूट वो मुंबई और यूपी में की जाती है।
तो हम पहुंच चुके हैं मड आइलैंड के इस भुल्लर गार्डन में।
किसी भोजपुरी फिल्म में ये मंदिर आपने जरूर देखा होगा। आप कौन सी फिल्म में ये मंदिर का सीन देखा है? इसी तरह से सीढ़ियाँ होंगी, वहाँ पे शादी ब्याह हुआ होगा।
अब आपकी फिल्मों से ना बिहार के लोगों को रोजगार मिल रहा है, ना उनकी संस्कृति को बढ़ावा मिल रहा है, बल्कि बदनाम अलग हो रहा है। तो फिर केवल बिहार के नाम पर पैसा कमाने का हक भी इन्हें क्यों होना चाहिए? सीधी सी बात है, या तो फिल्में अपने क्षेत्र में शूट हो या फिर उन्हें भोजपुरी फिल्म ना कहा जाए। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Have a nice day.